साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है भगवान से संबंध। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, अगर भगवान भगत से संबंध बांध लेता है, वह माने या ना माने, मगर अगर भगवान भगत से संबंध मान लेते हैं तो भगवान ज़रूर पूरा करते हैं, चाहे वह पुत्र माने या पिता या पत्नी या पुत्री, मगर भगवान उस बात पर अटल रहते हैं। भगवान से एक बार संबंध जोड़ लेने के बाद भगवान भी उस संबंध को पूरे दिल से निभाते हैं। ये एकदम सच्ची बात है। आप चाहे श्री राम जी को देखिए या शबरी को, कृष्ण जी को देखिए या अर्जुन को, कुंती को देखिए या कृष्णा को, विष्णु को देखिए या ध्रुव जी महाराज को, हनुमान जी को देखिए या राम जी को, भगत को देखिए और भगवान को। एक ऐसी ही कथा बाबा विट्ठल दास जी की है जो राधा कृष्ण से प्रेम करते थे। कृष्ण जी को अपना बेटा और राधा रानी को अपनी बहू मानते थे। बाबा जी श्री कृष्ण भगवान को पुत्र भाव से मानते थे और हमेशा उन्हें मेरा लल्ला और किशोरी जी को मेरी लाडली कहकर बुलाते थे। एक दिन बाबा अपने घर के बाहर बैठे किशोरी जी का ध्यान कर रहे थे, तभी एक चूड़ी बेचने वाली आती है। बाबा उसे बुलाते हैं और कहते हैं कि जा अंदर जाकर मेरी बहुओं को चूड़ी पहना कर आ और जो पैसे हों वो मुझसे आकर ले लेना। तब चूड़ी बेचने वाली अंदर चली गई और थोड़ी देर के बाद बाहर आई और बोली, बाबा आठ रुपए हुए। बाबा ने पूछा, आठ रुपए कैसे हुए? चूड़ी बेचने वाली ने कहा, बाबा तुम्हारी आठ बहुएं थी, हर एक बहू को मैंने एक रुपए की चूड़ी पहनाई। बाबा बोले, मेरे तो सात बेटे हैं और उनकी सात बहुएं हैं, फिर ये आठ बहुएं कैसी हो गई? चूड़ी बेचने वाली ने कहा, बाबा मैं तुमसे झूठ क्यों बोलूंगी। अब बाबा का ज़्यादा बहस करने का मन नहीं था। उन्हें लगा कि अब इससे बहस करूंगा तो ठाकुर जी के ध्यान में विघ्न पड़ेगा, इसीलिए उन्होंने उस चूड़ी बेचने वाली को आठ रुपए देकर ही विदा कर दिया और अपने युगल सरकार का ध्यान करने लगे। लेकिन उन्हें मन ही मन इस बात का दुख भी था कि चूड़ी बेचने वाली ने झूठ बोलकर उनसे ज़्यादा पैसे ले लिए थे, क्योंकि पूरे गांव में बाबा जी से कोई भी झूठ नहीं बोलता था। वो इसी बात की चिंता में थे कि मुझसे उस चूड़ी बेचने वाली ने झूठ क्यों कहा। अब रात्रि में बाबा को सोते हुए स्वप्न में किशोरी जी दिखती हैं और वो कहती हैं, बाबा ओ बाबा। बाबा मंत्र मुग्ध होकर किशोरी जी को प्रणाम करते हैं। तब किशोरी जी कहती हैं, बाबा तुम ठाकुर जी को अपना पुत्र मानते हो ना? बाबा बोले, ठाकुर जी तो मेरे बेटे हैं, मेरा लल्ला है वो तो। तब किशोरी जी कहती हैं, यदि ठाकुर जी तुम्हारे बेटे हैं तो मैं भी तो तुम्हारी बहू हुई ना। बाबा बोले, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल मेरी लाली। फिर किशोरी जी कहती हैं, फिर तुम दुखी क्यों होते हो जब चूड़ी बेचने वाली ने मुझे भी चूड़ी पहना दी?
तभी बाबा फूट फूट कर रोने लग जाते हैं और कहते हैं कि हाय, मैं कितना भागा हूँ। मैं मेरी किशोरी जी ने खुद मेरे घर आकर चूड़ियाँ पहनी और उन्हें पहचान भी नहीं पाया। तभी किशोरी जी अंतर्ध्यान हो जाती हैं और बाबा की नींद खुल जाती है और फिर अगले दिन वो चूड़ी बेचने वाली उनके घर पर फिर से आती है। बाबा कहते हैं कि आगे से आठ जोड़ी चूड़ियाँ लेकर आना और मेरी सबसे छोटी बहू के लिए नीले रंग की चूड़ियाँ लाना। साध संगत जी, धन्य है ऐसे भगत जो भगवान से अपना संबंध स्थापित करते हैं और उन्हें पूरी तरह से निभाते भी हैं। साध संगत जी, एक बार एक पंडित जी ने एक दुकानदार के पास अपने पाँच सौ रुपये गिरवी रख दिए। उन्होंने सोचा था कि जब मेरी बेटी की शादी होगी तो मैं ये पैसे इनसे ले लूँगा। कुछ सालों के बाद जब पंडित जी की बेटी सयानी हो गई तो पंडित जी उस दुकानदार के पास गए, लेकिन दुकानदार ने नकार दिया और बोला, आपने मुझे पैसे कब दिए थे, बताइए, क्या मैंने आपको कुछ लिख कर दिया था? पंडित जी उस दुकानदार की इस हरकत से बड़ा परेशान हुए और वो चिंता में डूब गए। फिर कुछ दिनों के बाद पंडित जी को याद आया कि क्यों ना मैं राजा से इस बारे में शिकायत कर दूं, ताकि राजा कुछ फैसला कर दें और मेरा पैसा मेरी बेटी की शादी के लिए मुझे मिल जाए। फिर पंडित जी राजा के पास गए और उन्होंने राजा को अपनी फरियाद सुनाई। राजा ने कहा, पंडित जी, कल हमारी सवारी निकलेगी और तुम उस दुकानदार की दुकान के पास में ही खड़े रहना। अगले दिन राजा की सवारी निकली। सभी लोगों ने राजा को फूल मालाएं पहनाई, किसी ने राजा की आरती उतारी। पंडित जी उसी दुकान के पास खड़े थे। जैसे ही राजा ने पंडित जी को देखा तो राजा ने पंडित जी को प्रणाम किया और बोले, गुरुजी आप यहाँ कैसे? आप तो हमारे गुरु हैं, आइए हमारी बग्घी में बैठ जाइए। अब वो दुकानदार ये सब देख रहा था जिसने पंडित जी के पैसे हड़प लिए थे। उसने भी राजा की आरती उतारी और राजा की सवारी आगे बढ़ गई। थोड़ी दूर चलने के बाद राजा ने पंडित जी को बग्घी से नीचे उतार दिया और बोले, पंडित जी हमने तो आपका काम कर दिया है, अब आगे आपकी किस्मत। दूसरी तरफ वो दुकानदार ये देखकर हैरान था कि पंडित जी की तो राजा से अच्छी जानकारी है। अब दुकानदार को डर हो गया कि कहीं वो पंडित जी मेरी सच्चाई राजा को ना बता दें। उस दुकानदार ने तत्काल अपने मुनीम को पंडित जी को ढूंढ कर लाने को कहा। वो पंडित जी एक पेड़ के नीचे बैठकर कुछ विचार विमर्श कर रहे थे। मुनीम जी बड़े ही आदर के साथ उन पंडित जी को अपने साथ ले आए। दुकानदार ने आते ही पंडित जी को प्रणाम किया और बोला, पंडित जी मैंने काफ़ी मेहनत की, मैंने काफ़ी खोजा, अपने पुराने खातों को देखा तो मैंने पाया कि खाते में आपका पाँच सौ रुपया जमा है और पिछले दस सालों में ब्याज के बारह हजार रुपये भी हो गए हैं। पंडित जी आपकी बेटी भी तो मेरी बेटी जैसी ही है, अतः एक हजार रुपये आप मेरी तरफ से भी ले जाइएगा और अपनी बेटी की शादी में लगा दीजिएगा।
इस प्रकार उस दुकानदार ने पंडित जी को तेरह हजार पाँच सौ रुपये देकर बड़े ही प्रेम के साथ विदा किया। साध संगत जी, जब मात्र एक राजा के साथ संबंध होने भर से पंडित जी की विपदा दूर हो गई, तो हम अगर इस दुनिया के राजा यानी कि भगवान से अपना संबंध जोड़ लें तो हमें भी किसी तरह की समस्या या कठिनाई नहीं होगी, हमारे साथ भी किसी तरह का अन्याय नहीं होगा। साध संगत जी, एक बार की बात है, एक संत जी जगन्नाथपुरी से मथुरा की ओर आ रहे थे। उन संत के पास बड़े सुंदर ठाकुर जी थे। वो संत उन ठाकुर जी को बड़े प्रेम से अपने साथ रखते थे, प्रेम से उनके साथ लाड़ लड़ाया करते थे। ट्रेन में यात्रा करते समय उन संत जी ने ठाकुर जी को अपने बगल की सीट पर रख दिया और बाकी के संतों के साथ हरी चर्चा में वो मगन हो गए। जब गाड़ी रुकी, सब संत उतरे। वो संत सत्संग में इतना मगन हो चुके थे कि उनका झोला गाड़ी में ही रह गया। झोले में रखे हुए ठाकुर जी भी वहीं रह गए। संत सत्संग की मस्ती में, भावनाओं में ऐसा बहे कि ठाकुर जी को साथ लेकर आना ही भूल गए। काफ़ी देर के बाद जब उस संत के आश्रम पर सभी संत पहुँचे और भोजन प्रसाद पाने का समय आया तो उन संत जी ने अपने ठाकुर जी को खोजा और पाया कि ठाकुर जी तो हैं ही नहीं। वो संत बड़ा व्याकुल हुए, रोने लगे, पर ठाकुर जी नहीं मिले। उन्होंने ठाकुर जी के वियोग में अन्न जल लेना स्वीकार नहीं किया। संत व्याकुल होकर ठाकुर जी को पुकार कर रोने लगे। तब उनके एक पहचान के संत ने कहा, महाराज मैं आपको नए ठाकुर जी दे देता हूँ। परंतु उन संत ने कहा, हमें अपने वही ठाकुर जी चाहिए जिनको हम लाड़ लड़ाते आए हैं। तभी एक दूसरे संत ने कहा, आपने ठाकुर जी को कहाँ रखा था? मुझे लगता है गाड़ी में ही रह गए होंगे। दूसरे संत बोले, अब तो कई घंटे बीत गए हैं, गाड़ी से किसी ने निकाल लिए होंगे और गाड़ी भी आगे निकल चुकी होगी। इस पर वो संत बोले, मैं स्टेशन मास्टर से बात करता हूँ वहाँ जाकर। सब संत उन महात्मा को लेकर स्टेशन पहुँचे, स्टेशन मास्टर से मिले और ठाकुर जी के गुम होने की शिकायत करने लगे। स्टेशन मास्टर ने पूछा कि आप लोग कौन सी गाड़ी में बैठकर आए थे? संतों ने गाड़ी का नाम स्टेशन मास्टर को बताया तो स्टेशन मास्टर बोला, महाराज कई घंटे हो गए, यही वाली गाड़ी ही तो यहाँ खड़ी हो गई है, किसी प्रकार से आगे ही नहीं बढ़ रही, ना कोई खराबी है ना कोई परेशानी, कई सारे इंजीनियर चेक कर चुके हैं परंतु खराबी मिलती नहीं। महात्मा जी बोले, अभी आगे बढ़ेगी, मेरे बिना मेरे प्यारे ऐसे कैसे चले जाएंगे। वो संत ट्रेन के अंदर गए और ठाकुर जी वहीं रखे हुए थे जहां महात्मा ने उन्हें पधराया था। अपने ठाकुर जी को उन संत ने गले लगाया। जैसे ही वो संत गाड़ी से नीचे उतरे, गाड़ी आगे चलने लगी। ट्रेन का चालक, स्टेशन मास्टर, सभी इंजीनियर हैरानी में पड़ गए और बाद में उन्होंने जब ये पूरी लीला सुनी तो वो गदगद हो गए। उसके बाद वो सभी जो वहाँ उपस्थित थे उन सभी ने अपना जीवन संत और भगवंत की सेवा में लगा दिया। साध संगत जी, ऐसा होता है भगवान और भगत का संबंध, जिसे भगवान तो पूरे दिल से हमेशा निभाते हैं। साखी अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.